Hello guys, welcome to my channel. I am Pallavi. So आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ कोई भी स्किन केयर या मेकअप वीडियो नहीं शेयर करने वाली हूँ। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कुकिंग वीडियो। सो, मैं जा रही थी आज कुकिंग करने बहुत दिनों के बाद। सो, आप लोग सोच रहे हो कि बहुत दिनों के बाद क्यों, क्योंकि मैं अपने मायके में हूँ तो मम्मी ही कुकिंग वगैरह करती है तो मुझे मौका नहीं मिलता। बट आज मैं बहुत दिनों के बाद मेरा मन कर रहा था कुकिंग करने का और मैं जा रही हूँ बनाने chole bhature. तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोग के साथ रेसिपी शेयर किया जाए। वैसे तो मैं कुकिंग में अच्छी नहीं हूँ, एक्चुअली बिल्कुल भी अच्छी नहीं हूँ। मैंने बस अभी ट्राई ही करना स्टार्ट किया है कुकिंग वगैरह, क्योंकि मेरे हस्बैंड बहुत ही ज़्यादा फूडी हैं, उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है अच्छे अच्छे खाने खाना। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी ट्राई करती हूँ। तो चलिए देखते हैं कि मेरा जो chole bhature वो कैसा बना है और मैंने कैसे बनाया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। एंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड उसके बगल में जो बेल आइकन है आप उसे भी हिट कर दें ताकि इस तरह के अमेजिंग वीडियो आपसे मिस ना हो। तो without any further ado let's get started.
So guys, मैंने छोले को रात में ही फूलने के लिए डाल दिया था। सो, आप इसे दो तीन पानी से अच्छे से इसे क्लीन कर लें एंड जो भी इसमें एक दो ख़राब छोले हो आप उसे अच्छे से निकाल लें, साफ़ कर लें इसे अच्छे से। देन हम छोले को डालेंगे कुकर में एंड उसमें हम ऐड करेंगे वाटर। सो, हमें वाटर उतना ही ऐड करना है जितने में हमारा छोला डूब जाए, उससे ज़्यादा ऐड नहीं करना है, ना ही उससे कम ऐड करना है। सो, मैंने ऐड कर लिया है वाटर। देन हम इसमें ऐड करेंगे टर्मरिक। तो मैंने हाफ टेबल स्पून ऐड किया है टर्मरिक। देन हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो मैंने एक चम्मच इसमें नमक ऐड किया है एंड इसे अच्छे से मैं मिला ले रही हूँ। देन हम कुकर को बंद कर लेंगे। देन गैस को मैंने हाई फ्लेम पे ऑन कर दिया है। सो, आप देख सकते हो तीन चार सीटी के बाद हमारा जो छोले वो अच्छे से पक चुका है। सो, आप देख सकते हो। देन अब हम तैयारी करेंगे मसाले की, जिसके लिए मैंने यहाँ लिया है प्याज। मैंने अच्छे से आठ दस प्याज को कट किया है। एंड नेक्स्ट हम कढ़ाई को अच्छे से गर्म करेंगे एंड उसमें ऐड करेंगे हम ऑयल। सो पाँच से छः स्पून मैंने ऑयल ऐड किया है। देन हम लेंगे जीरा एंड ब्लैक पेपर एंड दो पीस मैंने लिया है यहाँ पे लौंग एंड बड़ी इलायची एंड छोटी इलायची भी मैंने यहाँ ऐड किया है, आप चाहो तो नहीं भी कर सकते हो। देन मैंने यहाँ लिया है दो लाल मिर्च एंड तेज पत्ता, तो इसे हम अच्छे से पका लेंगे।
ये अच्छे से पक चुका है, सो इसमें हम ऐड करेंगे अब प्याज। और प्याज जब हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, देख सकते हो मैं इसे भून रही हूँ ट्रांसपेरेंट होने तक। तो हमारा प्याज ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। मैं सॉल्ट कम ही ऐड कर रही हूँ क्योंकि हमने जब छोले उबाले थे तो हम मैंने उसमें भी एक चम्मच सॉल्ट ऐड किया था, तो इसलिए मैं कम ही ऐड कर रही हूँ। देन मैंने अच्छे से इसे मिला लिया है। देन मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन एंड अदरक का पेस्ट। सो, हम ये पेस्ट पहले से ही बना के रखते हैं, मेरी मम्मा फ्रीज़ में इसे स्टोर करके रखती है। सो, मैं इसमें डेढ़ चम्मच मैंने ऐड किया है लहसुन एंड अदरक का पेस्ट। देन मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ टर्मरिक, हल्दी। देन हम थोड़ा सा ही ऐड कर रहे हैं लाल पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। देन दो टेबलस्पून हम ऐड कर रहे हैं धनिया पाउडर। अगर आपके यहाँ लोग ज़्यादा तीता खाते हैं तो आप ज़्यादा लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हो। तो इसे हम अच्छे से पकाएंगे। एंड गाइज़, आप जब जितना अपना मसाला फ्राई करोगे, भूनोगे, आपका जो सब्जी का टेस्ट है वो उतना ही अच्छा आएगा। तो मैंने हल्का सा इसमें ऐड किया है वाटर ताकि हमारा मसाला जले ना और अच्छे से पके हमारा मसाला। तो हम अच्छे से प्याज को गलने देंगे। देन हम यहाँ रेडी करते हैं अपना भटूरे का आटा। तो मैंने यहाँ दो बड़े कप मैदा लिया है एंड उसमें हम दो बड़े चम्मच ऐड कर रहे हैं रिफाइन। आप चाहो तो घी भी ऐड कर सकते हो। देन हम लेंगे दही। सो मैंने दो ढाई चम्मच दही ऐड किया है। सो यह हमारा आटा गूंद गूंद लिया है हमने। तो इसे हम एक अच्छे भीगे साफ़ कपड़े में ढक देंगे इसे। देन हम अपने चलते हैं मसाले की तरफ। सो अब हम इसमें ऐड करेंगे छोले मसाला। इससे जो टेस्ट है वो थोड़ा और अच्छा आता है। सो, आपके पास अगर ये फुल पैकेट है तो आप हाफ़ ऐड करें। हमारे पास इसमें आधा ही बचा हुआ था तो हम हाफ़ ही ऐड कर रहे हैं। तो इसे अच्छे से मैं मिक्स कर ले रही हूँ। एंड आप देख रहे हो धीरे धीरे हमारे मसाला का कलर कितना डार्क होते जा रहा है और वो हल्का हल्का वो ऑयल भी छोड़ रहा है, जिससे हमें और पता चलता है कि हाँ हमारा जो मसाला है वो और अच्छे से पक रहा है। वो देख लो, आप देख सकते हो चिपक नहीं रहा है हमारा मसाला।
देन मैंने दो टमाटर यहाँ पीस लिया था पहले से ही, तो अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। इससे जो हमारा, अगर आप पीस के टमाटर ऐड करते हो ना तो हमारा जो ग्रेवी होता है वो और ज़्यादा गहरा होता है, पतला ग्रेवी नहीं होता है और पतला ग्रेवी अच्छा भी नहीं लगता है। तो आप पीस के ही डालें, वो ज़्यादा अच्छा होगा। सो हम ऐसे ही इसे पाँच से दस मिनट तक भूनेंगे। तो गाइज़ आप देख सकते हो हमारा मसाला कितना अच्छा लग रहा है एंड इसकी स्मेल भी बहुत अच्छी आ रही है, मुझे आ रही है लिटरली बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। एंड आपको देख के लग जाएगा कि आपका मसाला कितना अच्छा लग रहा है, आपका कैसा बना है, वो मसाले ही देख के आपको पते चल जाएंगे। तो अब हम अपने मसाला को कुकर में डाल देंगे, जैसे कि मैं डाल रही हूँ। एंड इसमें हम ऐड करेंगे वाटर। मैं ज़्यादा वाटर ऐड नहीं कर रही क्योंकि मुझे अपना जो ग्रेवी है वो थोड़ा गाढ़ा ही रखना है। सो, एक सीटी के बाद हम गैस बंद कर देंगे। सो, अब मैंने अपने कढ़ाई को गैस पे चढ़ा लिया है एंड इसमें मैं गर्म होने के बाद ऐड कर रही हूँ रिफाइन। एंड मैंने छोटी सी लुई बना ली है भटूरे के लिए। एंड बेलने से पहले आप इसमें रिफाइन लगा लें ताकि वो चिपके ना। एंड गाइस भटूरे मेरी मम्मा बेल रही है क्योंकि मेरे से भटूरे अच्छा नहीं बनता, वो एक्चुअली मेरे से बेलाता ही नहीं है, तो मेरी मम्मा बेल रही है। तो तब तक दो तीन लोई मम्मी ने बना लिया है जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है। सो अब हम डाल रहे हैं इसमें भटूरे। एंड लुक एट दैट, कितना मस्त फूला है हमारा भटूरा। सो, इसे हमें ज़्यादा लाल नहीं करना है, फिर वो देखने में अच्छा नहीं लगेगा, तो हम इसे निकाल लेते हैं। एंड ये हमारा chole bhature तैयार है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है।